लो गाईस कैसे हैं आप सभी, होप यू गाईस आप सब बढ़िया होंगे, दोस्तों आज यह संडे वक्त होता है, हैश्टेक आस्क इवी का, जिसमें कि आपके पूछे गए, इवी से रिडियर जितने भी सवाल होते हैं, उनका हमान सब दिने का ट्राइ करते हैं, और दोस्त सबसे पहले अपडेट की बात कर लेते हैं, तो लास्ट विक ओला के साथ में काफी बड़ा एक्सिडेंट हो गया था, यानि कि ओला स्कूटर का एक बंदे का काफी बड़ा एक्सिडेंट हो गया था, जिसमें कि मेजर इंजरी भी हुई थी, जिसके ओपर मैंने भी आपको एक वीडियो बना कर बताया था और वहीं इस accident के उपर ओला ने भी अपनी परतिकरिया जारी कि थी और एक note जारी किया था जिसमें कि उन्होंने इस accident के बारे में बताया है तो यहाँ पर अगर आपके scooter में भी front fox suspension से आवाज आ रही है या फिर कोई ऐसी भी problem आ रही है यानि कि आपको लग रहा है कि इसमें से कुछ न कुछ आगे बड़ी problem हो सकती है तो आप ज़रूर से जाकर अपना front fox suspension एक बार ज़रूर से चेक आउट करवाओ अपने service center पर या फिर आप अपने घर पर भी बुला सकते हैं वहीं दोस्तो front fox suspension तूटने के तो आपने काफी सारे case देखे होंगे बट अभी recently कुछ rear suspension भी तूटने की case सामने आये है बाकि इस तरह के जितने भी case होते हैं तो उनमें ज्यादा तर accident के chance बने हुए होते हैं नेक्स दोस्तों ओला की दरफ से 26 जन 2023 में एक सबसे बड़ी EV ride की अरेंज की गई थी जो कि सभी cities में हमें देखनों को मिली थी और इस ride में हमने भी participate किया था और सबसे ज्यादा हमें Ola की future factory में scooters देखनों को मिले जहाँ पर ये unity ride को range किया गया था तो यहाँ पर ये अभी तक की सबसे बड़ी EV ride थी जिसमें क्यों कोई भी pollution बगरा नहीं था जो कि सच में काफी कमाल की ride रही है बाकी कुछ लोगों को इस ride के बाद में certificate बगरा भी दिये गए थे तो आप में से कितने लोगों को ये certificate मिला है comment box में जहरू से बताना next दोस्तों जैसे की last video में भी मैंने आपको बताया है था कि ether stack 5.0 का update अब rollout होना सब को start हो गया है बट काफी लोगों को इसका update अभी भी नहीं मिला जैसे की ether gen 2 वालों को अभी भी इसका update नहीं मिला और काफी ज़्यादा wait कर रहे है वो लोग हाला कि अभी तक इनका जो update था gen 2 वालों को भी मिल जाना चाहिए था वहीं update के बाद में कुछ लोगों के map पर ठीक से काम नहीं कर रहे है यानि कि वो वही लगी और slow काम कर रहे है जो कि पहले इनका करता था तो यहाँ पर ether scooter में update के बाद में काफी लोगों को problem देखने को मिल रही है जो कि company को जल्दे सी जल्दे fix कर देनी चाहिए क्योंकि काफी लोगों के जो रोज मन रहा की जिन्दगी के काम होते है वो अपने scooter से ही करते है तो यहाँ पर काफी लोगों को अभी भी problem देखने को हमें मिल रही है बाकि आप में से कितने लोगों को अभी scooter की update मिल चुकी है जो उसे बताना नेक्स दोस्तों अगर आप इस टाइम पर एक डिया electric scooter लेने की सूच रहे है तो इस टाइम पर एथर ओला के लावा एक और company है जो की add हो गई है Hero Vida जी हाँ दोस्तों मैं Vida electric scooter की बात कर रहा हूँ जिसकी delivery स्टार्ट हो गई है यहाँ पर इनकी जो delivery है वो जैपूर दिल्ली और बैंगलूर में start की गई है वही अधर city में जैसे ही company इनकी पहले टेस्टाइब श्टार्ट करेगी उसके बाद में delivery श्टार्ट करेगी तो मैं आप लोगों को जोड़ से इंफर्म कर दूँगा बाकि अभी के लिए आप इन तीन city से इस scooter को book कर सकते हैं टेस्टाइब ले सकते हैं और इसकी delivery भी आपको इन cities में देखन को मिलेगी जो कि काफी अच्छा है हलाकि इसके उपर मैंने full detail में वीडियो बनाया हुआ है तो वो वीडियो आप जोड़ो से check out करना उसमें काफी अच्छी अच्छी important बाते में ने बताई हैं अब आपके पूछे हैं इवी से related कुछ सवाल ले लेते हैं तो सबसे पहले यहाँ पर सर दिल्ली में subsidy कब तक available होगी तो यहाँ पर दिल्ली में जो subsidy के बाई chances बने होएं वो मुझे लगता है कि मार्च 2023 सकी आपको मिलेगी उसके बाद में सायद से subsidy बंद हो जाएगी अभी leaks तो यही आ रहे हैं कि मार्च में सायद से बंद हो सकती है बट अभी भी confirmation नहीं है यहाँ पर अमिट से नहीं पुछते है हैस्टेक आस्कीवी एथर जैपूर शोरों में राजिस्तान दोनों में कितनी सेल हुई है दिसंबर 2022 के मंत में बताओ सर तो यहाँ पर पर्टिकॉलर एक सिर्टी का दो डेटा सामने नहीं आता यहाँ पर मैं आपको दिसंबर 2022 के अगर सेल की बात करें तो एथर ने 7000 कुछ के करीब स्कूटर सेल किये थे तोटल यानि कि पूरे इंडिया में 7000 करीब के स्कूटर सेल किये थे नेक्स्ट यहाँ पर विवेक बगिया पुछते हैं एक question student हो तो अलग से subsidy मिलेगी किया तो यहाँ पर student क्यों होने से कोई पर अलग से subsidy नहीं मिलती नेक्स्ट यहाँ पर अमेग होगिया पूछते है ओला S1 Air की payment window कब open होगी तो यहाँ पर ओला S1 Air की जो payment window है वो बहुत ही जल्दी open में वाले है यहाँ पर company ने April 2023 में बताया है कि इस scooter की delivery स्टार्ट हो जाएगी तो इसकी जो window है वो काफी जल्दी open होगी यहाँ पर इनकी website पर मैंने कहीं देखा था कि जो payment window है वो next February 2023 में सायद से start हो सकती है तो आप wait करो थोड़ा सा क्योंकि इसके ओपर भी बहुत जल्दी नई update आने वाली है next यहाँ पर जो ओला का accident हुआ था उसके उपर एक वीडियो जो हमने बनाया था उसमें काफी सारे मुझे comment आया है यहाँ पर एक और comment ले लेते है जिसमें से कि भाई यह किस तो कम है experience center के back side में जाकर देखना हमेशा एक दो scooter मिलेंगे जिनका suspension तोटा हुआ होता है जैपर experience center के पीछे गया था एक scooter का front box suspension तोटा पड़ा था कि सोचो तोटने के कितने scooter होंगे पता कितने चलते हैं तो यहाँ पर यह सच बात है कि scooter के जो front box suspension है वो काफी ज्यादा लोगों के टूटे है कुछ लोगों सेंड कर देते हैं कुछ का वायरल हो जाता है तभी हमें पता चलता है उसके अलावा काफी लोगों का पता भी नहीं चलता तो यहाँ पर काफी टाइम पहले मैं भी इनके service center गया था वहाँ पर भी मुझे एक दो suspension टूटे हुए मिले थे नेक्स नहीं पर एक और question लेते है जो हमेंने एक push डाला था जिसमें कि front box suspension आप नया बनकर आ रहा है काफी लोगों ने वो push देखा होगा आपने से अगर नहीं देखा तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि यहाँ पर जो front box suspension जिस जिसका टूटा है उसका company जो नया दे रही है उसमें आप थोड़ा से change देखेंगे यहाँ पर अब जो part है वो थोड़ा सा उबरा हुआ होगा क्योंकि यहीं से majorly जो accident होते हैं वहीं से तूटते हैं तो यह आप देख सकते हैं कि यहाँ से थोड़ा सा change हो गया है बाकि इसमें रितिक कोशिक पूछते हैं सर हमारा क्या free change होगा सर फोटो में बताओ क्या है हमें वीडियो बनातर बताओ तो यहाँ पर मैं रितिक आपको बता देना चाहता हूँ कि यह सभी का change नहीं होगा अगर आपके front fox suspension से आवाज आ रही है या कोई problem है या फिर company को लगता है कि इसमें यह आगे तूटने के chances बन सकते हैं तो आपका front fox suspension change करके company free में देगी बाकी हर किसी का यह change नहीं कर रही है नेक्स यहाँ पर जो accident हुआ था उसमें एक और comment लेते है अथर is best EV ever right now hashtag proud to be ether owner तो दोस्तों यहाँ पर यह नहीं है कि सिर्फ Ola का यह scene हुआ है Ola के लावा और भी EV manufacturer है जिनके इस तरिके के कुछ-कुछ suspension वगएरा या फिर कोई और major problem आई है बट उनका जो इतना ज़्यादा viral नहीं होता Ola scooter में क्या है कि Ola हर वक्त Twitter पर रहती है और trending में बनी रहती है इसलिए इन सब का पता चल जाता है next आपर एक और comment आया है कोई मेरे पैसे वापिस दिलबा दो Ola से मुझे scooter नहीं चाहिए तो अगर भाई आपके साथ में कोई scam हुआ है payment करते हुए तो मुझे नहीं लगता कि आपके पैसे वापिस आएंगे क्योंकि Ola ने वो कोई scam नहीं किया है कोई third person है जिनोंने scam किया है तो इस तरह के से अगर कोई आपके साथ में problem हो जाती है जब भी आप payment करते है किसी भी scooter की या फिर आप किसी भी AC series वगरा की payment करते है तो यहाँ पर Ola का कोई भी उसमें fault नहीं होता यहाँ पर जो fault है वो आपी की तरफ से हुआ है इसलिए Ola उसमें कुछ भी नहीं करेगी नेक्स और लास्ट कोशन ले लेते हैं यहाँ पर when will be next booking of Oven EV bike तो यहाँ पर Oven Royer bike के लिए कूछ रहे हैं तो यहाँ पर इनकी जो booking है वो हमेसाई start रहती है आप इनकी website पर जाओ जो test drive का है उसमें test drive लो यहाँ पर test drive के लिए आपको 99 rupees पे करने होते हैं और वो आपके घर पर test drive लेगरा देदने आते हैं उसके बाद में अगर आप वो amount refund नहीं करवाते हैं तो आपका यह जो bike है वो book हो जाती है तो इनकी website से जाकर आप अभी भी इनकी test drive लेगरा book करेंगे झाल